Hey guys, welcome to our channel. If you like the video, तो please like and share and don't forget to subscribe to our channel and comment down all of your questions and suggestions. Thank you.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Parichay में। दोस्तों, अभी मैंने 26 अप्रैल यानी कि दो दिन पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें कि मैंने Bangladesh में आए Tornado के बारे में बात करी थी और आपको बताया था कि किस तरीके से Tornado बनते हैं और क्यों Bangladesh में इतने सारे टॉर्नेडोज आते हैं। और देखिए दोस्तों, इस घटना के दो साल तीन दिन बाद ही यानी कि 29 अप्रैल 1991 को Bangladesh में एक चक्रवात आया था। चक्रवात जिसे कि हम Cyclone भी कहते हैं, हरिकेन्स भी कहते हैं और टाइफून्स भी कहते हैं। देखिए, जो हिंद महासागर है यानी कि हमारा जो इंडियन ओशन है, उसके अंदर जो भी चक्रवात आते हैं उनको हम साइक्लोन्स बोलते हैं, जबकि प्रशांत महासागर में शुरू होने वाले चक्रवातों को हम टाइफून बोलते हैं। तो इसी तरीके से अलग-अलग महासागरों में आने वाले इन चक्रवातों को अलग-अलग नामों से जाना जाता है, जैसे कि हरिकेन्स, टाइफून्स, Cyclone. और इसी तरह के एक Cyclone ने यानी कि चक्रवात ने 29 अप्रैल 1991 को Bangladesh को हिट किया था। 29 अप्रैल 1991 की रात Bangladesh के लिए कयामत की रात से कम नहीं थी। इसी रात को विनाशकारी समुद्री तूफान ने Bangladesh को अपनी चपेट में ले लिया था। Bangladesh की खाड़ी से उठने वाले समुद्री तूफान ने रात में Bangladesh के Chittagon जिले में कहर बरपा दिया था। इस तूफान में लगभग एक लाख अड़तीस हजार लोगों की मौत हो गई थी और ऐसा माना जाता है कि 80 लाख से ऊपर लोग बेघर हो गए थे। इस तूफान का नाम टूबी था और इसमें हवाएं लगभग 250 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चल रही थी और तबाही मचा रही थी। तेज हवा के साथ करीब 15 फीट की ऊंचाई तक पानी की लहरें पहुंच गई थी। इससे मकानों और बस्तियों को बहुत नुकसान पहुंचा था। पूरे के पूरे गांव पानी में बह गए थे, साथ में फसलें भी तबाह हो गई थी। बड़ी संख्या में बुजुर्गों और बच्चों की डूबने से मौत हो गई थी। करीब एक लाख अड़तीस हजार लोगों की मौत हो गई थी और जैसा कि मैंने आपको बताया 80 लाख से 1 करोड़ के करीब लोग बेघर हो गए थे। हालांकि दोस्तों, इसमें तूफान से ही नहीं बल्कि गलतफहमी से भी काफी लोगों की मौत गई थी, क्योंकि इससे पहले 1970 में बंगाल में भयंकर समुद्री तूफान भोला आया था और उस तूफान के बाद तूफान पीड़ितों के लिए आश्रय भी बनाए गए थे। लोग बड़ी संख्या में वहां रह रहे थे और वो ही लोग उस तूफान का शिकार हुए। भारी तबाही के लिए मुख्य रूप से दो चीजें ज्यादा जिम्मेदार थीं। पहली तो यह है कि लोगों को कुछ घंटे पहले ही चेतावनी दी गई थी, जिससे वे कहीं और जा नहीं पाए। हालांकि इस तूफान को उठते हुए कई दिन पहले देख लिया गया था और उसके लिए बांग्लादेशी सरकार को सूचित भी कर दिया गया था, लेकिन पता नहीं क्यों उन्होंने इसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया और वो इसके ऊपर बैठे रहे। और जब ये तूफान आने ही वाला था तो कुछ घंटे पहले उन्होंने चेतावनी जारी की, जिससे कि लोग जा नहीं पाए।
वहीं दूसरा कारण था दोस्तों कि कुछ लोगों ने ऐसा समझा कि यह ज़्यादा विनाशकारी तूफान नहीं होगा और इसलिए उन्होंने किसी सुरक्षित जगह पर जाने से इनकार कर दिया। लेकिन इसके बावजूद भी करीब 20 लाख लोग इस खतरनाक जगह से निकल चुके थे और इस क्षेत्र को छोड़कर कहीं जा चुके थे, नहीं तो मौतों का यह आंकड़ा बहुत ज़्यादा होता। तूफान के बाद लोग साफ पानी की कमी और बीमारियों के फैलने से मरे। उनके खाने के लिए सिर्फ चावल और पीने के लिए दूषित जल ही बचा था। तूफान की वजह से अरबों डॉलर का नुकसान हुआ। तेज रफ्तार हवा और ऊंची लहरों ने पूरे तटीय इलाके को तबाह कर दिया। पाटंगा में कर्णफुली नदी के मुहाने पर कंक्रीट की एक दीवार बनाई गई थी, लेकिन लहरों के साथ वह भी बह गई। तूफान की ताकत का अंदाजा इस बात से ही लगाया जा सकता है कि लगभग 100 टन का एक क्रेन Chittagon पोर्ट से इस तूफान के साथ ही बह गया था, जो कर्णफुली नदी के पुल पर जाकर टकराया और दो टुकड़े हो गया। बड़ी संख्या में नौकाएं और छोटे जहाज जमींदोज हो गए। Bangladesh की नौसेना और वायुसेना को भी भारी नुकसान उठाना पड़ा, क्योंकि दोनों का Chittagon में बेस था। पाटंगा का ईशा खान नौसेना बेस पूरी तरीके से डूब गया था, जिससे वहां खड़े जहाजों को भारी नुकसान पहुंचा था। वायुसेना के काफी सारी लड़ाकू विमान तबाह हो गए थे। वहीं करीब 10 लाख घर भी तबाह हो गए थे। इससे करीब 1 करोड़ लोग बेघर हो गए थे। ऊंची लहरों के साथ कई गांव और तटबंध भी बह गए थे। बाढ़ की वजह से बड़े पैमाने पर जमीन का कटाव हुआ, जिससे हजारों किसानों को अपनी जमीन से हाथ धोना पड़ा। इसके बाद बड़ी संख्या में लोग बेरोजगार हो गए। कई इलाकों में तो 90% तक की फसल तबाह हो गई थी। पीड़ितों के शवों को बरामद करने में कई सप्ताह लग गए थे। अगर हम सर्वश्रेष्ठ अनुमानों को माने तो लगभग एक लाख पैंतीस हजार से एक लाख पैंतालीस हजार लोगों को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा था। दोस्तों, आप सोचिए कि एक लाख पैंतीस हजार लोग कितने ज्यादा होते हैं और एक तूफान की वजह से इतने सारे लोगों की जान चली गई थी। इसमें इंसानी जान का ही नुकसान नहीं हुआ था दोस्तों, लगभग 10 लाख से ज्यादा जानवर, जिसमें कि घरेलू जानवर भी थे, या तो वो खो गए थे या मारे गए थे। और जैसा कि मैंने बताया, फसलों को तो भारी नुकसान झेलना पड़ा था और एक खाद्य संकट भी Bangladesh के अंदर पैदा हो गया था। 1991 के इस तूफान के बाद Bangladesh में चेतावनी और आश्रय प्रणाली में सुधार हुआ है। उन्नीस सौ सत्तानवे में एक और शक्तिशाली चक्रवात ने Bangladesh को हिट तो किया, लेकिन उसमें इतना नुकसान नहीं हुआ। और जैसा कि मैंने आपको अपने पिछले वीडियो में बताया था कि Bangladesh में ना सिर्फ टॉर्नेडोज आते हैं, बल्कि आज तक दुनिया में जो सबसे भयंकर 10 Tornado आए थे, उसमें से लगभग 6 Bangladesh के अंदर आए थे। उसी तरीके से जितने भी सबसे ज़्यादा तबाही मचाने वाले साइक्लोन्स इस दुनिया में आज तक आए हैं, उनमें से अधिकतर Bangladesh के अंदर ही आए हैं।
तो दोस्तों, अब मैं आपको बताना चाहता हूँ ऐसे ही कुछ साइक्लोन्स जिन्होंने के Bangladesh के अंदर तबाही मचा दी थी। 1942 में Bangladesh में आया Cyclone. यह चक्रवाती तूफान Bangladesh में 1942 में आया था। इसने यहाँ भयंकर तबाही मचाई थी। जानकारी के अनुसार इस तूफान ने 70 मील प्रति घंटे की रफ्तार से Bangladesh के पूर्वी तट को निशाना बनाया था। माना जाता है कि इसमें लगभग इकसठ हजार लोगों की जान गई थी और लगभग तीन हजार घर तबाह हुए थे। अब आपको लगेगा कि इसमें लगभग इकसठ हजार ही लोग मरे थे, जो कि एक लाख चालीस हजार लोगों से काफी कम थे। लेकिन दोस्तों, अगर आप देखेंगे तो यह घटना लगभग पचास साल पहले की है। तो उस समय Bangladesh की पॉपुलेशन उतनी नहीं थी और जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, पॉपुलेशन डेंसिटी भी कम थी, यानी कि एक जगह पर उतने लोग नहीं रह रहे थे जितने कि आज रह रहे हैं। तो अगर यह तूफान आ जाता तो यह उससे कहीं ज़्यादा तबाही मचाता। इसके बाद हम बात करेंगे Bangladesh में अठारह सौ सत्तानवे में आए Chittagon चक्रवात के बारे में। यह भयंकर तूफान भी Bangladesh में आया था। इसने Chittagaon शहर को अपना निशाना बनाया था। इस समुद्री तूफान ने लगभग एक लाख पिछहत्तर हजार लोगों की जान ले ली थी। साथ ही साथ शहर के अधिकांश घरों को भी तबाह कर दिया था। दोस्तों, एक और तूफान था जिसका नाम था ग्रेट बैकरगंज। यह तूफान 1876 में आया था और इसे बंगाल Cyclone के नाम से भी जानते हैं। जानकारी के अनुसार इस तूफान में लगभग दो लाख लोगों की जान चली गई थी। और दोस्तों, बैकरगंज बरिशाल शहर का पुराना नाम है जो अब Bangladesh की सीमा में आता है। दोस्तों, इसके बाद एक भोला Cyclone जिसका मैंने जिक्र भी किया है इस वीडियो में, वो 1970 में Bangladesh में आया था। यह तूफान Bangladesh, जो उस समय पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था, उसमें 11 नवंबर 1970 में आया था। इसे भी सबसे खतरनाक तूफानों में गिना जाता है। इसमें लगभग 5 लाख से ज्यादा लोगों की जान चली गई थी। तो दोस्तों, यह थे कुछ ऐसे तूफान जो कि आज तक आए सबसे बड़े साइक्लोन्स के अंदर गिने जाते हैं। अगर ऐसा माना जाए तो लगभग टॉप टेन के अंदर यह सभी तूफान आते हैं। और आपको यह जानकर हैरानी होगी कि बाकी के जो तूफान थे वो भी साउथ ईस्ट एशिया के अंदर ही आए थे, जिसमें कि चाइना, वियतनाम और India के अंदर आए हुए भी बहुत सारे तूफान हैं। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जब नेपाल के अंदर एक भूकंप आया था तो ऐसे देश जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसा नहीं होता, वहाँ जब इस तरीके की कोई तबाही मचती है तो उनको और ज़्यादा नुकसान होता है, क्योंकि एक हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर उनके पास नहीं होता, दूसरा उनके पास जो होता है मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर भी नहीं होता और इतने पैसे नहीं होते कि जल्दी से जल्दी अपने शहरों का पुनर्निर्माण कर सकें। तो ऐसे में उन लोगों के लिए इन तूफानों से इतनी मुसीबत खड़ी हो जाती है जितनी कि शायद डेवलप्ड देशों के अंदर नहीं होती। जिस तरीके से उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद बांग्लादेशी सरकार ने कुछ प्रिकॉशनरी मेजर लेते हुए ऐसे शेल्टर्स बनाए और ऐसे वार्निंग सिस्टम लगाए जिससे कि अगली बार उन्नीस सौ सत्तानवे में जब तूफान आया तो उससे उतना नुकसान नहीं हुआ। इसी तरह से ऐसे देशों में जहां इस तरह के तूफान आना आम बात है या Tornado आना आम बात है, वहां सरकार को चाहिए कि वो प्रिकॉशनरी मेजर्स लेते रहें और उन्हें समय-समय पर अपग्रेड भी करते रहना चाहिए ताकि जान और माल के नुकसान को बचाया जा सके। तो दोस्तों, यह था मेरा आज का वीडियो जो कि आज ही के दिन यानी कि 19 April 1991 को Bangladesh में आए एक Cyclone के बारे में था। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा यह वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको मेरे Videos पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब मंडे फिर एक नया वीडियो लेकर आप सबसे मिलता हूं। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you very much.